नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ khichiya का पराठा। अब देखिए, जो चावल के आटे में से खिचिया बनाए जाते हैं ना, ये हम दाल चावल के साथ, रोटी सब्जी के साथ स्वाद बढ़ाने के लिए तो खाते ही हैं, पर आज हम इसके ही पराठे बनाएंगे जो खाने में इतने टेस्टी लगते हैं। अचार के साथ लें या ठंडी ठंडी दही के साथ, खिचिया के बहुत ही मसालेदार और टेस्टी पराठे बनेंगे। बच्चे हो या बड़े, इसे सभी खाना पसंद करेंगे। तो अब आलू के, मूली के, मटर के पराठे थोड़े से साइड में कीजिए और ये बना लें। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने तेल गरम करने रख दिया है। जैसे ये अच्छा तेल गरम हो जाए ना, तो आपको ये खिचिया डाल देना है और इसे आपको अच्छे से फ्राई करना है। देखिए, गरम गरम तेल में खिचिया को डालेंगे तो एकदम इस तरह से फूल जाएगा और अच्छे से फ्राई कर लेना है, यानी कि तल लेना है और इसे निकाल लेना है। अब ये हल्का सा ठंडा हो जाए ना, उसके बाद देखिए इसे इस तरह से टुकड़े कर लेने हैं। उसके बाद इसके अंदर स्वाद के अनुसार नमक, लाल मिर्च पाउडर, इसी के साथ जीरा डाल दें एक चौथाई चम्मच और थोड़े से धनिया के पत्ते, एक बारीक कटा हुआ प्याज और अच्छे से सभी को मिलाते हुए खिचिया के बिल्कुल छोटे-छोटे बारीक टुकड़े कर लेने हैं। देख सकते हैं इस तरह से मैंने अच्छे से मिला लिया। तो जैसे हम आलू आलू के पराठे के लिए आलू का मसाला बनाते हैं, मूली के पराठों के लिए मूली का मसाला बनाते हैं, तो ये खिचिया का स्टफिंग बनकर तैयार है पराठे के लिए। अब पराठे के लिए हम आटा गूंदेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बाउल ले लिया और इसमें मैं डाल रही हूँ दो से तीन कटोरी गेहूं का आटा। इसी के साथ मैं इसके अंदर डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच तेल और आटे को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद थोड़ा-थोड़ा करके मैं पानी डाल रही हूँ इसमें और आटा गूंदेंगे। तो ये जो खिचिया के खिचिया के पराठे हैं, इसके लिए जो आटा है वो ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए, ना ही ज़्यादा नरम, मीडियम सॉफ्ट आटा गूंदना है। इसके लिए थोड़ा-थोड़ा कर कर ही पानी डालें और आटा गूंदें। उसके बाद थोड़ा सा तेल लगाकर आटे को आपको अच्छे से इस तरह से मसल लेना है। इस तरह से आटे को मसलने के बाद फिर से हम थोड़ा सा इसके ऊपर तेल लगा लेंगे और इसे ढककर हम पाँच से दस मिनट के लिए रख देंगे। इससे ना पराठे और भी अच्छे बनते हैं, पर अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप तुरंत भी इसके पराठे बना सकते हैं। मैंने इसे पाँच से दस मिनट के लिए रखा था। उसके बाद ढक्कन को हटाकर आटे को खूब अच्छे से देखिए इस तरह से मसल लिया। इस तरह से मसलने के बाद आटे में से हम मीडियम साइज़ की लोई निकालेंगे। दोनों हाथ के बीच में इसे हम मसल लेंगे। उसके बाद पराठे सेकने के लिए तवा मैंने पहले से ही गर्म करने रख दिया है। लोई लोई को चकले के ऊपर रखकर दोनों तरफ सूखा गेहूं का आटा छिड़क लेना है और इसे बेलना है। देखिए इस तरह से गोल रोटी आप बेल ले। बीच में ये जो मसालेदार जो खिचिया का हमने स्टफिंग बना के रखी थी वो अच्छे से डालें।
और है ना, रोटियों को, ये जो रोटी है ना, इसे किनारे से अच्छे से इस तरह से पूरा पैक कर लेना है किनारों को जोड़ते हुए। दोनों तरफ़ फिर से सूखा गेहूँ का आटा छिड़क कर इसे बेलना है। और देखिए, खिचिया के बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़े कर लीजिएगा और जैसे आप पराठा बेलेंगे बिल्कुल भी मुश्किल नहीं आएगी, बिल्कुल भी कोई भी चीज़ बाहर नहीं निकलेगी। और देखिए, ये स्टफिंग वाला पराठा है ना तो रोटी से ये थोड़ा सा मोटा ही होगा तो पतला करने की कोशिश ना करें। अच्छे गरम तवे पर आपको ये पराठा डालना है और जैसे ये हल्का हल्का सिकना शुरू हो जाए तो इसके ऊपर आप तेल लगाएँ या फिर घी या फिर मक्खन, कोई भी इन तीनों में से एक चीज़ से पराठे को अच्छे से सेक ले। देखिए इस तरह से पलटते भी रहें दोनों तरफ। मैं तो तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो घी या फिर मक्खन से भी इसे सेक सकते हैं। तीनों में ये काफ़ी बढ़िया लगता है, चाहे आप तेल में से सेकें या घी में या मक्खन में। आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा मोटा है तो अच्छे अच्छे से प्रेस करते हुए यानी कि दबाते हुए हमें सेकना है ताकि ये कहीं से कच्चा ना रहे। और आप देख सकते हैं ये खिचिया का पराठा सिक कर तैयार है और इसी तरह से मैंने दूसरा भी बना लिया है। मैं तो हमेशा इसे ठंडी ठंडी दही या कभी-कभी अचार के साथ खाती हूँ। ये बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही मज़ेदार लगता है। इतने सॉफ्ट और टेस्टी पराठे आप इसे चटनी या केचप के साथ भी ट्राई कीजिए, काफ़ी बढ़िया लगते हैं। और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको ये बढ़िया से एक मसालेदार खिचिया के पराठे कैसे लगे। अच्छे लगे इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें चैनल को। Thank you.